कि अच्छ कर दोस्तों एंड्रोड गुरू में आपका सौगत है आज मैं आपको पताऊंगा कि आइसी आइसी आइ आइ मोबाइल एप से आप फन्ट ट्रांसफर कैसे कर सकते हैं आइ मोबाइल से आप दूसरे एकॉन को कैसे सेंड कर सकते हैं यह देखिए पहले आइ मोबाइल ओपन किजिए गां ओपन करते ही अधिकिए आप खूर रहा है यह देखिए यह एंटर फोर्ट डिजिट लॉग इन पिन नमबर बता रहा है यह आप अपने डेबिट कार्ड को संसे करने के बाद आपको पिन नमबर मिलेगा वह पिन नमबर से आप उपन कर सकते यह आप तो यह एपट ऐबन करने के बाद यह देखिए फंड ट्रांसवर पर क्लिक कीजिएगा और फंड ट्रांसवर करने के बाद अब अगर आप ICICI बैंक से दूसरे बैंक को पेमेंट करना चाहते हैं आपका जो पार्टी है वो उसका बैंक अलग है आपके बैंक से आइसी बैंक नहीं है करूर वेशया बैंक एसबी आइबैंक है तो आउटसाइड आइसी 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 आइबैंक सेलेट कीजिए गया यह टैप करनते हमें यहाँ पर तीन अप्शन दिखाएंगे आपको एक आइम पीएस यह आइम पीएस क्या है आप डिपाजिट करते ही आपको रियल टाइम में दिखा देंगा कि यह आ गया है एमांट फलाना एमांट आ गया है यह नेफ्ट नेफ्ट आपट शिर्फ जीरो से लेके 10 लाग तक का प्यामिंट कर सकते हैं और आईम पीएस में आप सिल्फ्ट लाग रुपए तक का पेमइंट कर सकते हैं यह निफs आप RTGS तो पहले मैं बिताता हूँ IMPS से आप कैसे सेंड कर सकते हैं money यह देखिए no other bank pay fund to add new pay please click here तो I am आपको fund transfer करना है तो आप pay आप जिसको बिजाना चाहते हैं उसका add pay में register करना पड़ेगा यहां देखिए मैं register करता हूँ कि add pay में आते हैं कि यह देखिए receiver name आपका जो भी है आप जिसको भी जाना चाहते हैं उसका नाम निखिए यहां पर रिसीवर निकनेम यहां रिसीवर एकान नंबर और पर एकान नंबर और एकान टाइप क्या एकान टाइप है तो यह देखिए यह मेरे खुद का मैं निकता हूँ एक्जाम्पल के लिए कि दिखिए बिने निकता हूँ कान नंबर यह देखिए है मेरा एकान नंबर सेविंग का है तो सेविंग आई फस ऐफ सी कोड जरूरी है तो यह कस्टमर का और आप जिसको भी विशाना चाहते हैं पेमेंट करना चाहतें उतका बैंक का आई एससी कोड जरूर दालना पड़ेगा इदर मेंशिन करना पड़ेगा यह देखे सब्मेट पर क्लिक कीजिए आप यह इन्फरमेशन भरते ही सब्मेट में क्लिक कीजिए और आपका यह पेई अगर यहां पर पूछेगा कंफरम पर ही डीटिल्स एक बार आप चेक कर लीजिए कि आप उन्हें जो भी एकॉन नंबर दाला है वो सही है या गलत है एक बार चेक कर लीजिए गाइदर और कंफरम पर क्लिक कीजिए अब जिस किसी को भी अपने आई मोबाइल से बेजना चाते है एमोंड तो उसका एकॉन नंबर और आई एफसी आई कोड और नाम एट पेई में निखना बहुत कंपलसरी है जरूरी है दिही रूड हो रहा है कि जैसे ही आप कंफर्म पर ही करते हैं तो आपको यू आरन कोड आएंगा कि यू आर एन कोड यहां पर सब्मिट कीजिएगा आपके रेश्टर फोन नंबर पर आएगा यू आरन कोड तो देखिए यहां पर यह सक्सेस हो गया तो इसके बाद में यहां पर ट्रांसफर नौ कीजिए यह आउटसाइड आईसे ऐसे आई बैंक कीजिए मेरा और एक एकांट करूर वर्षया में है जो अलग बैंक है आईसे ऐसे तो उसको मैं सेंड करना चाहता हूं यहां पर देखिए आई-एम-पि-एस मैंने सलेट किया है किया है किया हूआ है यह देखिए अभी टू विज चैसार कुलर आप सेंड करना चाते हैं तो आप जितने चाहिए उतने एक निख़ाएगी कर सकते हैं उसके बाद में यहां पर देखिए कि एमांट यह एक उर्पे सेंड करना चाहता हूं यहां पर सब्मीट कर रहा हूं इसके बाद में यहां पर दिखाएगा प्री कन्फरमेशन कर दिखाएंगा यह आपका एमांट यह सब वगेरा सब सही है तो यहां पर सब्मीट करिए सब्मीट होते में यह सक्सेस हो गया तो ऐसे आप एमांट ट्रांसफर कर सकते हैं किसी भी बैंक को आसानी से वितिन सेकंड्स धन्यावाद प्लीज मेरे नए चैनल को सब्राइब सब्राइब कीजिएगा धन्यावाद थैंक यू